नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल Bollywood Talkies में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। तीन बच्चों के पिता पर दिल लुटा बैठी थीं jaya prada। अभिनय की दुनिया में उन्होंने तमाम शिखर छुए, लेकिन निजी जिंदगी में वह सम्मान नहीं मिला। बात हो रही है jaya prada की, जिन्होंने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला किया था। पर्दे पर उन्होंने तमाम दफा घर बसाया और सम्मान भी हासिल किया। जब हकीकत में उन्होंने अपना यह सपना पूरा किया तो उम्मीदों पर पानी फिर गया। मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर उन्होंने जिसे अपना जीवन साथी बनाया, उसने ही उन्हें उनका हक नहीं दिया। बात हो रही है jaya prada की, जिन्होंने एक्टिंग की दुनिया से लेकर राजनीति के मैदान तक अपना परचम जमकर फहराया। दरअसल jaya prada ने साल 1986 में 22 जून को film प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाटा से शादी की थी। आइए आपको उनकी लव स्टोरी से रूबरू कराते हैं। jaya prada का असली नाम ललिता रानी था। उनके पिता कृष्णा राव तेलुगु सिनेमा में जाने माने फाइनेंसर थे। वहीं jaya prada पढ़ाई के साथ साथ अन्य एक्टिविटीज में भी काफी अच्छी थीं। खासकर डांस में भी पारंगत थीं। उन्होंने महज 13 साल की उम्र में स्कूल में डांस परफॉर्मेंस दी थी, जिसे देखकर वहां मौजूद एक डायरेक्टर ने उन्हें film ऑफर कर दी। जया ने पहली बार तेलुगु film भूमि कोशम में काम किया, जिसके लिए उन्हें महज 10 रुपए मिले थे। तमिल और तेलुगु सिनेमा में अपना दमखम दिखाने के बाद jaya prada ने hindi film इंडस्ट्री में कदम रखा। उन्होंने यहाँ भी अपना परचम फहरा दिया। साल 1985 तक वह बॉलीवुड की हाईएस्ट पेड अभिनेत्रियों में शुमार हो गई थीं। उस दौरान वह film प्रोड्यूसर श्रीकांत नहाटा से प्यार कर बैठीं। हुआ यूं कि हाईएस्ट पेड अभिनेत्रियों में शुमार होने के बाद उनके घर पर आयकर विभाग ने छापा मार दिया। इसका असर उनके फिल्मी करियर पर भी पड़ा तो श्रीकांत नहाटा ने उनका साथ दिया। ऐसे में दोनों की नजदीकियां बढ़ने लगीं और jaya prada ने समाज की परवाह किए बिना पहले से शादीशुदा और तीन बच्चों के पिता श्रीकांत नहाटा को अपना हमसफर बना लिया।
jaya prada ने इश्क के हाथों मजबूर होकर यह कदम तो उठा लिया था, लेकिन समाज ने उनके रिश्ते को स्वीकार नहीं किया। यहाँ तक कि श्रीकांत से शादी होने के बावजूद उन्हें दूसरी औरत का तमगा दिया गया। दरअसल श्रीकांत ने अपनी पहली पत्नी को कभी तलाक नहीं दिया। इसका असर jaya prada के फिल्मी करियर पर भी पड़ा और उन्हें फिल्मों में काम मिलना बंद हो गया। jaya prada की जिंदगी की सबसे अधूरी चीज यह रही कि वह ताउम्र मां नहीं बन पाईं। ऐसे में उन्होंने अपनी बहन के बेटे को गोद लेकर मां बनने की ख्वाहिश पूरी की। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।